ओके दोस्तों, welcome my youtube channel again. और आज मैं आप लोग को बता रहा हूँ, यह एक तीस सीसी का फोर stroke petrol engine है और इसकी जो है टाइमिंग डिस्टर्ब हो गई है, यानी कि इसकी जो वॉल्व की टाइमिंग होती है क्रैंक शाफ्ट के साथ वो डिस्टर्ब हो गई है और उसको अब मैं बैलेंस करूँगा, ठीक करना आप लोग को बता रहा हूँ। और इस वीडियो में आप ये भी देख पाएंगे कि ये इंजन को कैसे कैसे ओपन करना है, क्योंकि यह इंजन ब्रश कटर में भी यूज़ होता है और स्प्रे पंप में भी यूज होता है। एग्रीकल्चर जितने भी मतलब कि खेती के लिए स्प्रे पंप यूज़ होते हैं या ब्रश कटर यूज़ होते हैं या कटिंग टूल्स और छोटे मोटे कल्टीवेटर्स में भी यूज़ होता है। तो इस इंजन को मैं आपको ओपन करने भी सिखा रहा हूँ, साथ ही साथ इसकी टाइमिंग भी बैलेंस यानी कि सटीक करना मैं आप लोग को बता रहा हूँ। आइए देखते हैं, क्योंकि यह फोर stroke इंजन है तो इसमें हमें जो है टाइमिंग को सेट करना पड़ता है, वॉल टाइमिंग को क्रैंक शाफ्ट के साथ। अगर ये टू stroke इंजन होता तो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं होता। तो जैसा कि अब आप देख पा रहे हैं, पूरे इंजन को मैं ओपन कर लेता हूँ और फिर मैं आप लोग को आगे पहुँच के बताता हूँ।
तो अब आप देख रहे हैं कि मैं जिस चैम्बर बॉक्स को खोल रहा हूँ, इसी के अंदर हमें गियर मिलेगा, यानी कि जो कि वॉल्व को चलवाता है, इनपुट और आउटपुट के वॉल्व्स को। और यहाँ पर हम देख सकते हैं एक बहुत बड़ा गियर है जिसके साथ में ही चलते हैं वॉल्व के, वॉल्व को चलाने के लिए प्लंजर, प्लंजर्स चलते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा, सबसे पहले मैं इसका हेड की कैम के लिए ओपन करूँगा। इससे मुझे नज़र आएगा कि जो पिन्स हैं वो कहाँ पर जा रही हैं, क्योंकि वो पिन अपनी जगह से निकल जाएंगी जब मैं इस चैम्बर को खोलूँगा। तो अभी आप लोग को मैं दिखा भी रहा हूँ, समझा भी रहा हूँ। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बीच में जहाँ मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ उस बात मेरी मेरी बात को आप सुनिएगा, समझिएगा। और ये देखिए, तो इसकी जो कैम है बहुत अच्छे तरीके से चल रही है, क्योंकि इसमें जो है मोबिल ऑयल का चैम्बर अलग से होता है, वो डलता है, इसलिए ये बहुत इंजन काफ़ी इफिशिएंट होता है। फोर stroke इंजन है। ये देखिए, मैंने कहा था इसमें से पिन्स होती हैं, ये जो पिन होती हैं यही इसको क्या बोलते हैं, कैम को चलवाती है, इनपुट वॉल्व को ऑपरेट कराती हैं। तो पिन कभी भी टेढ़ी ना हो, ध्यान रखिएगा, पिन हमेशा ये स्ट्रेट लाइन में होनी चाहिए। अब जैसे जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर एक पहचान रहती है, बना रहता है इस पर कि हमारा जब पिस्टन टॉप पर होगा, पिस्टन को पहले हम टॉप पे ले आएंगे, यानी स्पार्क प्लग के बिल्कुल पास में ले आएंगे, ठीक है, बिल-, बिल्कुल टॉप पे स्पार्क प्लग को ले आएंगे। और इसीलिए हमें अब जो अगला स्टेप है, अब हमें इसका बेस खोलना पड़ेगा, तभी हम आगे पहुंच पाएंगे। ये देखिए, तो अब हम यहाँ पर बेस खोल रहा हूँ मैं, और जो बेस के मतलब कि इसके जो बेस के जो वो होते हैं स्क्रूज बहुत टाइट होते हैं, तो मैं एक अलग से हैंडल यूज़ कर रहा हूँ। उससे क्या होता है, टॉर्क बढ़ जाता है और एलेंकी पर ज़्यादा लोड नहीं पड़ेगा, बहुत आराम से ही मैं खोल पाऊँगा। उसके बाद मैं पावर ड्रिल की हेल्प से सारे बोल्ट्स ओपन कर लूँगा और इसको मैं ओपन करता हूँ, फिर आप लोग को बताता हूँ।
तो अभी देखिए मैं इसके बेस को अलग कर रहा हूँ, यानी कि मोबिल वाले चैम्बर को अलग करना पड़ेगा क्योंकि इसका हाफ हाफ में बना होता है, देख सकते हैं आप। अब मैं क्रैंक शाफ्ट तक पहुँच गया हूँ आराम से, और बहुत आराम से यहाँ पर जितने भी टूल चलाएंगे हम वो मैलेट्स चलाएंगे, यानी कि सॉफ्ट टूल चलाएंगे। कोई भी हार्ड टूल का इस्तेमाल डायरेक्ट हम क्रैंक शाफ्ट पे या आ, कहीं भी किसी रॉड पर नहीं करने वाले हैं, वरना वो डैमेज हमारे इंजन को डिस्टर्ब कर सकता है। अब हमें क्या करना है, देखिए सबसे पहले हमें क्या करना है, इस क्रैंक शाफ्ट को जो है बहुत आराम से थोड़ा सा बाहर निकाल लेंगे, जिससे कि पिस्टन आराम से मूव कर पाए। और पिस्टन को हमें बिल्कुल टॉप पर ले आना है, यानी जहाँ पर स्पार्क प्लग होता है हेड पर, वहाँ तक पिस्टन को हमें ले आ, ले आना है। तो स्पार्क प्लग को पहले मैं ओपन कर लूँगा, जिससे कि मैं होल में से देख सकूँ कि अंदर मेरा पिस्टन टॉप पर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। अभी देखिए मैं बहुत सॉफ्ट तरीके से प्लास के जो है रबड़ वाले एरिया को यूज़ करके इसको ऊपर नीचे कर रहा हूँ, क्रैंक शाफ्ट को जब भी ज़रूरत हो रही है। और अभी आप देखिए कि यहाँ पर जो ये डॉट बना है गियर के ऊपर, जो ये प्लंजर्स को चलाने के लिए जो बना हुआ है, इसमें एक डॉट दिया हुआ है। इस डॉट को हमें क्रैंक शाफ्ट पे दिए हुए एक जो लॉक होता है उससे मैच कराना है, तभी हमारा इस पिस्टन की पिस्टन की जो टाइमिंग है वो इंजन की टाइमिंग सेट होगी। देखिए ये एच डी लिखा है यहाँ पर, ये डॉट इसके शाफ्ट के लॉक के ठीक सामने दोनों आने चाहिए और तब हम इसको मिला करके दबा देंगे, यानी कि गियर मैच करा देंगे। तो इस तरह से करने के बाद अब हमें इसको जो है इसके प्लंजर्स को लगाना होगा, जिसकी हेल्प से पिन चलती हैं और पिन के ऊपर वॉल्स हमारे ओपन होते हैं और क्लोज होते हैं। ये चीज़ जो है आपका सबसे ज़्यादा टाइम टेकन प्रोसेस है, क्योंकि इस चीज़ को अगर आपने बहुत ज़्यादा हार्ड तरीके से करा तो ये टूट सकती हैं। सबसे ज़्यादा सॉफ्ट चीज़ यहाँ पर पूरे इंजन में होती है। ऑल्दो ये बहुत ज़्यादा आरपीएम पर काम करते हैं, लेकिन वो ऑयल के साथ करते हैं, इसलिए आपको बहुत हल्के तरीके से हल्के हाथ से इस पर काम करना होता है। और पिंस को लगाएंगे हम, लगाना पिंस को जो है थोड़ा टफ वर्क है, इसलिए प्रोफेशनल ही इस काम को करें, अदरवाइज़ अपने इंजन को आप डैमेज कर लेंगे, इंजन को मतलब कि आप ख़राब कर लेंगे। तो पहले इसका बेस को जोड़ना होगा क्योंकि हमने टाइमिंग सेट कर दी है। बेस को टाइट करने के बाद हम पिन डालेंगे और उसको चैम्बर को क्लोज़ करेंगे। अभी देखिए यहाँ पर मैं पिन्स लगा रहा हूँ और मैं आपको एक बार सही से दिखाता हूँ। ये जो पिन होती हैं ये कभी भी टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, हमेशा स्ट्रेट लाइन में होनी चाहिए। देखिए, और ये स्ट्रेट पिन है क्योंकि मेरा इंजन ऑलमोस्ट नई कंडीशन में है और मैंने इसको इस तरीके से वॉल्व के उस पर लगा दिया है और ये आप देख सकते हैं। अब बस इसको, इसके प्लंजर्स को लगाने के बाद हम इसको सटीक तरीके से बंद कर देंगे और फिर मैं आगे का आप लोग को बताता हूँ। तो दोस्तों आप देख रहे हैं कि सबसे ज़्यादा टाइम इसी चीज़ में लग रहा है क्योंकि इसकी जो पिन्स होती हैं वो अपनी जगह पर आने में थोड़ा टाइम लगती हैं, थोड़ा ट्रेक लगाना पड़ता है, कुछ टूल्स प्रॉपर यूज़ करने पड़ते हैं, उसके बाद हम इसको लगा सकते हैं। और इतना करने के बाद अब मैंने इसको कर दिया है, अब मैं इसको कर दूंगा लॉक। मैंने इसकी टाइमिंग को कर दिया है ओके। अगर इसकी टाइमिंग नहीं सटीक होती है तो वॉल फिर सही टाइम पे ओपन नहीं होंगे, क्लोज़ नहीं होंगे, फ्यूल अंदर सही टाइम पे नहीं जाएगा, यानी कि हमारा इंजन काम नहीं करेगा। तो यही चीज़ डिस्टर्ब हो जाती है कोई जब बिना मतलब कि जिस जो प्रोफेशनल नहीं है, जो इस, इस काम को नहीं जानता, उससे अगर आप इंजन ठीक करवाएंगे तो टाइमिंग बिगड़ जाती है, फिर इंजन आपका स्टार्ट नहीं होता है। तो यही हुआ मेरे इंजन के साथ भी। मैंने किसी जो है हल रफ मैकेनिक से करवाया था तो ये इसकी सर्विस नहीं हो पाई और डिस्टर्ब हो गया, फिर मुझे खुद ही इसकी सर्विस करनी पड़ी है। तो मैंने इसकी टाइमिंग, टाइमिंग जो है सेट कर दी और अभी उम्मीद करता हूँ कि ये इंजन स्टार्ट होगा। तो मैं पूरा इंजन पैक होने के बाद लास्ट में आपको दिखाता हूँ। इसके हेड भी सही से क्लोज कर देंगे और टाइट फुल करेंगे क्योंकि यहाँ पर मोबिल ऑयल घूमता है पूरे इंजन में, तो कहीं भी लीक नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखेंगे। अगर सील आप लोग नहीं लगाना चाहें तो नहीं लगा सकते हैं। बाकी इस तरीके से सारी चीज़ें कनेक्ट करके लास्ट में आते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कितने अच्छे तरीके से हमारा इंजन ऑपरेट हो गया, चल गया। अब धीरे धीरे जैसे में मोबिल ऑयल घूमेगा तो इंजन बहुत अच्छे आरपीएम से चलेगा। और यह पूरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो, समझ में आई हो, ऐसी वीडियो यूट्यूब पर अवेलेबल नहीं थी, इसमें टाइमिंग सेट करके दिखाई गई थी फोर stroke इंजन की, स्प्रे पंप की। तो मुझे यह वीडियो अच्छा लगा बनाना, बहुत अच्छा लगा कि मैंने आपसे वीडियो शेयर करी। वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। जब तक के लिए आप लोग का बहुत बहुत धन्यवाद है। Thank you.